हेलो फ्रेंट्स, वेलकम बैक टू ओडियो ट्रोप साइब में टेक्निकल फ्रेंट संदीप कैसे है आप सब लोग उमीद करता हूँ कि बढ़िया ही होगे मेरी तरह है तो दोस्तों जैसे कि मैंने आपको पिसली वीडियो में बताया था कि power supply की एक अलग से वीडियो आएगी जिसमें मैं आपको बताऊँगा इस power supply के functions के बारे में जो कि मैंने एक word यूज ढ़िया था कि यह multi tasking हमारी जो है power supply रहेगी तो ये multitasking कैसे है दोस्तों तो इसमें जैसे कि आप देख सकते हैं कि हमने इसके अंदर 6 capacitor लगाए हैं ठीक है इसके अंदर 6 capacitor आप लगा सकते हैं जो कि अब 2-1200 watt तक काम करेगा अगर किसी भाई को 400 watt का जो board खरीदा है और उसमें power supply इन बिल्ट नहीं है तो इसमें हम 2 capacitor लगाएंगे तो वो 400 watt पे चलेगा 500 watt के लिए आपको 4 capacitor यूज़ करने होंगे जिससे आपकी ये जो power supply है ये 500 watt के लिए बन जाएगी और अगर दोस्तो आपको यही power supply 1000 watt या 1200 watt पे चलानी है तो इसमें हम क्या करेंगे फुल इसको भर देंगे 6 capacitor इसके अंदर हम यूज़ करेंगे जिससे कि ये power supply आपकी 1000 watt और 1200 watt तक के board पर अराम से चलेगी तो दूसरी तरफ हम आते हैं दोस्तो यहाँ पे हमने इसके अंदर rectifier यूज़ करेंगे यहाँ पे लगाएंगे दूसरी तरफ हमारे हमने यहाँ पे diode यूज़ किये हैं छोटे capacitor यूज़ किये हैं जो कि हमारी यह जो power supply यहाँ पे बनेगी वो हमारी बनेगी 0-12 के लिए तो 0-12 का यूज़ कैसे कर सकते हैं दोस्तो अगर आपको कोई fan लगाना है या आपको speaker protection चलानी है तो हम यहाँ से उसके connection दे सकते हैं तो यह थी हमारी multitasking जो हमारी power supply की PCB है इसके बारे में जो भी जानकारी थी इसक में हमने लगाई है यूज़ किया है वो सब बता दिया मैंने आपको अगर दोस्तो आपकी इसकी DIY वीडियो देखना चाहते हैं कि कैसे हम इस power supply को assemble करेंगे कौन-कौन से हम इसमें components तो इसकी मैं एक वीडियो आपके लिए बना दूँगा तो दोस्तो यही था इस वीडियो में उमीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी तो पसंद आई है तो आपको पताई है क्या करना है वीडियो को like ठोक देना है और जो भी नए viewers अपना जो वीडियो ये देख रहे ह और सबसे बड़ी बात जो की important बात है description में से अगर आपको order place करना है तो description में से आपको number मिल जाएगा whatsapp का तो उसको उठाओ, save करो, message करो या फिर call कर सकते हो और आपको description में हमारा facebook page का भी आपको link मिल जाएगा वहाँ से आप उसको जाके follow कर लीजिए क्योंकि जो भी नई वीडियो जाती है, वीडियो के आने से पहले हम उसी पे update डालते हैं, तो आप miss ना करें, इसलिए page को जाके follow करें, तो मिलते हैं दोस्तों next वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care